देखिए, एक शब्द है मजदूर। तो स्टूडियो में मजदूर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। सबसे पहले शब्द को हिंदी में समझते हैं, क्या अर्थ होता है, क्या मतलब होता है, समझिए। देखिए, मजदूर का मतलब होता है मजदूरी करने वाला, दिहाड़ी कमाने वाला, दिहाड़ी का काम करने वाला, मतलब श्रमकर्ता या श्रमिक को हम मजदूर बोलते हैं। इंग्लिश में मजदूर को बोलते हैं worker, manual worker, labourer, blue collar worker, मतलब होता है unskilled worker, workman, working force, working hand and etc. मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं, सिनोनिम्स हो सकते हैं मजदूर के। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि he has worked as a labourer in factories and on building sites, मतलब उन्होंने कारखानों और निर्माण स्थलों पर मजदूर के रूप में काम किया था। तो लेबरर का मतलब मजदूर। दूसरा एग्जाम्पल है कि मजदूर की मजदूरी उनके पसीना सूखने से पहले ही दे दो, मतलब इंग्लिश में pay the labourers wages even before their sweat dries. तो लेबरर्स मतलब मजदूर। ठीक है, तो मैंने अपने मजदूर शब्द को हिंदी इंग्लिश में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.